वेल्कम बेक टो आर चैनल भहरब सिपी 143 आई होप यू और डूइंग वेल तो आज मैं और इक ब्लॉग लेकर आ गई हूं जो कि बहुत ही इंट्रिस्टिंग होने वाला है विकॉज अभी तीज आने वाली है करवा चौत आने वाली है तो लहंगा की बहुत जादा इस टैट के लहंगा वेर कर सकते हो जादा बाते नहीं करते हैं यह रही मेरी फर्स्ट लहंगा जो आप लोग को बहुत जादा पसंद आई थी और प्रस्टनली मुझे भी बहुत पसंद आई थी कॉलेटी वाइस बहुत अच्छी तो इस तरह से कुछ यह जाएगी मैं पि बहुत ही प्यारा है बहुत ही रॉयल लुक देगा आपको मैं इसका अटेच कर दूगी अगर आपको यह सारी परचेश करने तो मैं अपना इंस्टा इडी भी नीचे मैंसन कर दे रही हो आप लोग वहां से जाके चिक कर सकते हैं मैंने सारा कुछ मैंसन कर दिया गया है और यह रही नेक्स्ट लहंगा जो आप लोग फंसन पार्टी किसी के शादी वेगेरा में आप लोग पहन के जा सकते हो बहुत ही प्यारी है कलर बहुत अच्छा है इसका वो जो पैरोट ग्रीन आती है ना वो कलर की आजएगी लहंगा और जिसमें यह थ्रेड वर्क आ कि खेर भी बहुत ही प्यारा दिया गया है और बहुत ही ज़्यादा घेर आता है मैं इसका भी पिक वेगर अटेश कर दूंगी इसकी ब्लाउस तो बहुत ज्यादा यूनिक है बहुत ही होने कुछ इस तरह से स्लीवलेश आ जाएगी इस तरह से और इसी में अटेश्ट आप लोग बहुत ही जाएगी तो पर इस तरह से वर्क आ जाएगा दूपट्टा में भी पूरा लाइनिंग गोल्डन के ब्लाउस आपको सेम इस तरह से मिल जाएगी ब्लाउस यह जैसा कपड़ा है ब्लाउस इस तरह से रिसीव हो जाएगी अब चलते हैं ने लाइस पे बहुत जादा डिमांड आया था जब मैंने पहना था इसे बहुत जादा लेंड आया था यह आप लेंगा आपको दिखा रहे वो सारा का पिक अटेच कर दूंगी इस तरह से की बलाउस आएगी जिसमें भी पूरा इस बीग च्टेच चूटे च्टेच चोटे सितारे का वर्ट क्या हो गया है और इसका दुपट्टा कुछ इस तरह से आजएगा दुपट्टा यह तो ऑफ-लाइन मैंने पर्शेज किया था इसकी दुपट्टा बहुत ही अच्छी है यह आप अभी बहुत ज्यादा ऑन-लाइन में इसे देख रहे हूं बहुत सार लहंगे पहुत ही अच्छा है वह ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था मैंने अपने इस इडि में जो की बहुत ज्यादा ही अच्छा था इसमें चोटे शोटे हैं पर पूच बने वहाई आजएगा जिसका बहुत ज्यादा घेर आता है साथ ही व्लाउच पीस इस तरह से ब्लॉ कलर की ब्लॉज की पीस आ जाएगी इसमें भी बहुत ही अच्छे से वर्क क्या हो गया है इस तरह से और इसका ये दुपट्टा आ जाएगा दुपट्टा वेगेरा सारा बहुत ही हैवी है ये भी मुझे एक इस्टर से ही रिसीव हुई थी मैं आप लोग अगर मुझ की इस तरह से आ जाएगी बहुत ही प्यारा सा वर्क आ जाएगा इसमें बहुत ही अच्छी लटकन लगी विए बहुत ही अच्छा लुक देता है साथ ही आपको इस तरह से ये नीगजे का लहंगा मिल जाएगा इसमें बहुत ही अच्छी कैनकेन दी विए बहुत ही बीच बीच में आपको सितारे का भी वर्क दिख जाएगा और पूरे बोडी में आपको इस तरह से वर्क आ जाएगा और जैसे जैसे आप नीती जाते जाओगी वैसे आपका थोड़ा डार कलर आते जाएगा सो बहुत ही प्यारा था guys seriously बहुत प्यारा था मैं सारे का photo उपर attached कर दूँगे and next रही यह लहंगा जो आप लोगों ने ये भी मैंने बत सावित्री में पहना था और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था तो ये बहुत ही simple है बट बहुत यूनिक और बहुत ही मस्त है बस ये velvet की है इसमें छुटे छुटे जो मोती लगे वेरत है वो लगे वी और फ्लावर बनी भी है साथ ही ये ब्लाउज है ब्लाउज भी बहुत ज़्यादा यूनिक था इदर इस साइड में आपको फ्लावर बनी भी जएगी और एक हैंड में आपको इस फ्लावर बना हुआ जाएगा ओर एक हैंड इस तरह से plane रहेगा और इसकी दुपत्ता भी बहुत ही अच्छी है इसका दुपत्ता एकदम डार्क पिंक लगी है और इसमें छोटे-छोटे फ्लावर बने हुए है और बॉर्डर कुछ इस तरह से है जगा जिसमें मोती वेगेरा सब कुछ लगी है तो अफ़ोस आप ये वी तीज के लिए बहुत ही परफेक्ट आउटफिट हो जाएगी आपकी अब नेक्स्ट रहा ये लहंगा ये चुन्डरी प्रिंट वाली लहंगा है जो कि ये भी बहुत ही मुझे एक इंस्ट्रा इस्टोर से ही रिसीव हुई थी इसकी भी कॉलेटी वेगेरा बहुत अच्छी है इस तरह से बहुत जादा इसमें बहुत जादा कपड़ा देया गया क्या आप इसे सरपे लेके जितना भी तक बहुत ही अब बहुत अच्छी है इसका भी फोट आटेच्ट कर दूँँ आज वैं बहुत ही ब्यूट प्रोड़क्त लेकर आई हूं जो कि मुझे रिसीव हुई है जूग से ये जूग से ये ब्यूटिफुल सा बैग बहुत ही अच्छा है बहुत ही डिजाइन है यहां पर काम किया हुआ है और इसकी क्वालेक्टी फैब्रिक सब बहुत ही ऑसम है अगर आप लोग इंट्रेस्टेट्ट हो इसे पर्चेज करने में तो मैं अपना कूपन कोड यहां नीचे मैंसन कर दे अब लेबल है आप लोग जन्री से जाएं और धेर सारा सापिंग करिए यह एक पेज है तो आपको टैंसन की कोई भी चिंता नहीं होगी तो मैं इनका सारा कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब्सक्राइब नेक्स्ट लेंगा जो की बहुत ही ऑसम है मेरी फेवर लुक दे रहा है बहुत ही रॉयल लुक दे रहा है इसमें कैनके आपको कुछ इस तरह से कैनके मिल जाएगी बहुत ही हैवी कैनके ओभी एक लेयर नहीं दो लेयर नहीं तीन तीन लेयर की कैनके है तो बहुत अच्छा घेर देता है बहुत जादा ही अच्छा और साथ में इस तरह से blouse piece receive हो जाएगी कुछ इस तरह से आप खुद के according से stitch करवा सकते हो और साथ ही आपको ये दुपट्टा receive हो जाएगा इसका color combination भी बहुत ही awesome दिया गया है border में कुछ इस तरह से इसका border work किया हुआ आ जाएगा और इसमें छोटे-छोटे-छोटे-छोटे सितारे भी लगे हुए flower safe में तो personally मुझे ये लहंगा बहुत पसंद आया था कुछ इस तरह से ये आजाएगी बहुत ही lightweight है इस तरह से first layer आएगा एंड ये रहेगा कुछ second layer इस तरह से ये मिल्कुल simple है जिसको ज्यादा heavy नहीं चाहिए ज्यादा heavy नहीं समाल सकते है और इस तरह से ये blouse piece आजाएगा आपको blouse piece receive हो जाएगे इस तरह से इसमें भी छो आपको इस तरह से ये दुपट्ता रिसीब हो जाएगी और साथ ही आपको ये बेंट भी रिसीब हो जाएगी मैं photo attached कर दूंगे इससे आपको ज्यादा clear समझ में आएगा कि ये लेंगा आप कैसे वैर कर सकते है खुद की according blouse stitch कर वा सकते हो full sleeve या फिर sleeveless जैसी आपको comfortable दो and then चलती हूँ मैं next लहेंगे पर ये रहा आज का मेरा final लहेंगा so ये भी लहेंगा बहुत ही अच्छी है बहुत ही light weighted बहुत जादा और कुछ इस तरह से वर्क आजएगा आपको ऊपर से आपको ये छोटे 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 फ्लावर बने वाज आ जाए बहुत सारे फ्लावर का और नीचे आपको मूतिया लगी आ जाएगे मुझे इसका quality वेगरा सबकुछ बहुत अच्छा लगा अगर आप ज्यादा हैवी नहीं पहनना चाहते हों तो आप बिल्कुल इससे पहन सकते हो और ये जो ये कि वैल्वेट जो कपड़ा होती है वैल पट्टा भी बहुत ज्यादा यूनीक है एक तरफ आपको इस तरह से बहुत ज्यादा हैवी वर्क आ जाएगा इस तरह से आपको बहुत सबकुछ बहुत अच्छी है है मैं सारे का पिक के अटेश्ट कर दो तो आज के लिए बस इतना ही guys I hope so कि आप लोग को ये vlog पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो जदद जदद लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और जदद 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 शैर करिएगा ताकि जो भी तीज कर रहे हैं जरूर प्रेस कलेगे ताकि जब भी मेरा न्यू ब्लॉग या फिर कुछ भी न्यू वीडियो वेगरा अपलोड हो तो आप लोग को सबसे पहले नॉटिफिकेशन जला जाएं so thank you guys bye bye